Hello friends, welcome back to our channel Swad Ghar jaisa। आज हम बनाने वाले हैं गाजर का हलवा बिल्कुल सिंपल तरीके से और बहुत ही इजी बनने वाला। चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हमने गाजर को अच्छे से ऊपर नीचे के पार्ट को काट दिया है और उसको छील लिए हैं, अच्छे से इसको साफ पानी से धुल लिया है। फिर हम गाजर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। गाजर को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इसको चलिए हम बॉयल कर लेते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, हम गाजर का हलवा कुकर में बनाएंगे। अब हम इसमें कुकर में गाजर को डाल देंगे और उसमें हम आधा कप पानी ऐड करेंगे। दो तीन विसल आने तक इसको पकाएंगे। गाजर अब पक चुका है। अब हम इसको देख लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसे चाहें तो करछिल की मदद से मैश कर सकते हैं या फिर मैशर से भी इसको मैश कर सकते हैं। ये बहुत ईजिली मैश हो जाएगा। इस मेथड से गाजर का हलवा बनाइएगा ज़रूर, ये फटाफट क्विकली बन जाएगा। घंटों की मेहनत, कद्दूकस करना, फिर गाजर के हलवे को घंटे बनाना, बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है, इसलिए हम उससे बचने की कोशिश करते हैं। लेकिन हम इस प्रोसेस से गाजर का हलवा बनाएंगे तो क्विकली बन जाएगा और हम उसको अच्छे से एंजॉय करेंगे। अब हमने इसको अच्छे से मैश कर लिया है। कढ़ाई को हम बिल्कुल लो फ्लेम पे रखेंगे और हम इसमें मैश किया हुआ गाजर डाल देंगे। फ्रेंड्स, अभी भी देखिए छोटे-छोटे टुकड़े हमारे गाजर के हैं, जिसको हम कढ़ाई में डाल के अच्छे से मैश कर लेंगे। ये गाजर हमारा जब तक पकेगा वो बिल्कुल मैश हो जाएगा। गाजर अब अच्छी तरीके से मैश हो गया। अब हम इसमें घर की मलाई ऐड कर लेंगे और अच्छे से गाजर और मलाई को मिला लेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैं थोड़ा स्किप करके और फास्ट करके वीडियो को बना रही हूँ। हमें गाजर और मलाई को तब तक भुनना है जब तक कि मलाई से घी रिलीज़ ना होने लगे। जी हाँ फ्रेंड्स, मलाई से घी रिलीज़ होगा। हमने अलग से कोई भी घी इसमें ऐड नहीं किया है। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर ऐड कर लेंगे। हमने इसमें तीन चार चम्मच शुगर ऐड किया है। आप अपने जितना मीठा पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग शुगर ऐड कर सकते हैं। अब शुगर डाल के अच्छे से मिला लेंगे। फ्रेंड्स, हम इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर लेंगे, जो शायद वीडियो बनाते समय स्किप हो गया, कैमरा ऑफ था। गाजर मलाई चीनी बहुत अच्छे से एक दूसरे में मिल गया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लेंगे। आपको जो ड्राई फ्रूट्स पसंद है आप वो ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा कितना टेस्टी अच्छा सा गाजर का हलवा रेडी है। ये।
Please subscribe. Thanks for.